नमस्कार आप सभी को। जैसे कि मैंने कहा था कि मैं आपको Geography का six to twelfth complete NCERT करवाऊंगा, तो आज हम 6th क्लास से स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका पहला चैप्टर है the earth in the solar system. Okay, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी आपके लिए जो इंपॉर्टेंट लाइंस है उसे हाईलाइट कर दिया है। ये पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पे। सी ये इंपॉर्टेंट लाइंस क्यों किया गया है यहाँ पर, ताकि जब आप नेक्स्ट टाइम रिवाइज करें आपके पास इतना पढ़ने का टाइम नहीं होगा। एज वी नो यूपीएससी के पास जो सिलेबस जो उन्होंने दिया हुआ है वो थोड़ा वास्ट है, तो जैसे कि हम ये अभी ये ना सोचे कि हमें अभी कैसे करना है, साथ में हमें ये भी सोच के चलना है कि जब हम रिवीजन करेंगे तब उस समय हमें कैसे टाइम कम से कम लगे। ओके, तब हम इतना कुछ नहीं देखेंगे, तब हम ये मेन मेन पॉइंट्स ही देखा करेंगे। ठीक है, तो ये जो सोलर सिस्टम है इस, इससे भी हम स्टार्ट करते हैं। जब आप इसे पढ़ें तो लाइन टू लाइन प्रॉपर पढ़ें, ताकि ये टेक्स्ट, अ, प्रॉपर आपको ये टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, क्योंकि आपके लिए फिर एक कहानी की तरह रहेगी और आपको याद रखना बहुत आसान होगा। बट जो मेन पॉइंट्स है वो मैं फटाफट आपको बता देता हूँ कि जब भी हम आसमान पे देखते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, जनरली हमें ट्विंकल करते हुए काफी चीजें दिखाते, दिखाई देती है। वो बेसिकली क्या होते हैं, वो स्टार्स होते हैं। और बट जो ट्विंकल नहीं होते हैं, you know, टिमटिमाना, वो क्या होते हैं हमारे, वो हो गए मून। तो इट मीन्स कि you know it is without any flickers. तो हमें ये चीज याद रखनी चाहिए कि जब भी आपसे कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, यूपीएससी यही बारीकियों पे खेलता है कि जब भी हम आसमान में देखते हैं तो सारी चीज फ्लिकर करती है। नहीं, स्टेटमेंट ऐसे बना देगा, फिर लगेगा कि अरे कितना टफ पूछ दिया है, क्या पूछ दिया। ठीक है, तो यहीं से ये सब चीजों पे हमें ध्यान देना रहता है। इसके बाद अगर हम बात करें कि पूर्णिमा क्या होती है, फुल मून क्या होता है, ठीक है, तो और ये कब दिखाई देता है, तो ये वंस अ मंथ, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि you can see the full moon only once in a month. अब ये, अ, मंथ में एक बार पूर्णिमा आती है, इट मींस फुल मून। और फिर अमावस्या कब आती है, सो अमावस्या कब आती है, फोर्ट नाइट लेटर आपको वहां अमावस्या दिखाई देगी, मीन्स रात में आसमान में चांद नहीं दिखाई देगा। अब फोर्टनाइट का मतलब क्या हो गया, एक वीक छोड़ के। ओके, इट मीन्स अराउंड वही 14 डेज हो जाता है। तो ये जो कुछ वर्ड्स है अगर आपको नहीं भी समझ में आया फोर्टनाइट क्या है, आप तुरंत गूगल करें, आपको वहां से, या फिर आप डिक्शनरी रखें पास में, it will always help you out. ठीक है, इसके बाद अब हम अगर बात करें कि the sun, the moon and all objects shining in the night sky are called celestial body. So celestial bodies क्या होती है, आसमान पे जो भी हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, वो सबके सब सारे ऑब्जेक्ट जो भी हैं वो क्या है, वो सेलेस्टियल बॉडीज। ठीक है, कॉन्स्टिलेशंस क्या होते हैं? See, while watching the night sky you may notice various patterns formed by the different groups of stars. These are called constellations. अभी कॉन्स्टिलेशंस पे सीधे क्वेश्चन बनता है कि मतलब ये क्या है, ठीक है। र-, अब जब हम रात में घुमा करते थे तो अक्सर ही मम्मी पापा दादा दादी बताते थे कि ये देखो ये सप्तऋषि है, ये, ये पैटर्न देखो, ये लियो का पैटर्न है। तो ये जो जितने भी पैटर्न्स बनते हैं उसे हम कॉन्स्टिलेशंस बोलते हैं, ठीक है। ये देखिए आप सप्तऋषि इस तरीके से जो है इसे हम ये कहते हैं कॉन्स्टिलेशंस। तो ये हमें याद रखना है, सप्तऋषि या फिर इस तरीके से दे दे और तो वो किस चीज के एग्जाम्पल से, तो हमें पता होना चाहिए कॉन्स्टिलेशन के। ये यहाँ से सीधे क्वेश्चन, जी, बाकी कुछ तो ऐसा है नहीं यहाँ पर बताने लायक। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, वो काफी इंपॉर्टेंट। चलिए मैं आपके लिए रोटेट करता हूँ, जस्ट अ सेकेंड। ओके, देखिए ये जो है हमारे एट प्लैनेट्स हैं। क्या नाम है, हमें सीक्वेंस वाइज हमेशा याद होना चाहिए, बचपन से याद करते भी हैं, नहीं तो प्लीज कर लीजिए। Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus सकते हैं, ये स्टोन्स हो सकते हैं, ये रॉक्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। उसका ये प्रॉपर एक बेल्ट है, एस्टेरॉइड बेल्ट। ये किसके बीच में पाया जाता है? मार्स और जुपिटर। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया, बहुत कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। हम ये नहीं सोचना है कि ये 6th क्लास का है, अरे पढ़े या नहीं पढ़े, definitely we have to, because ये कवर होता है हर जगह और ये काफी इंपॉर्टेंस रखता है from the geography point of view. अब हम कुछ इन प्लैनेट्स के बारे में इंपॉर्टेंट चीज पूछ लें, जिसपे मार्क द कॉलम आ जाता है, बहुत बार मैच दे दिया जाता है कि सैटर्न का ये, अ, like Saturn has that much satellite, Jupiter का क्या है, यूरेनस का क्या है, अर्थ का क्या है। तो इस चीज के लिए हमें हमेशा रेडी होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे पहले हम देखते हैं मरकरी। मरकरी जो है सबसे पास है, एक तो आपको यहाँ से क्लियर हो ही गया। अपने एक्सिस पे स्पिन करने में से कितना टाइम लगता है? 59 डेज। अर्थ को कितना लगता है? 24 आवर्स। आप यहाँ देख सकते हैं अर्थ को कितना लगता है? 1 डे मींस 24 आवर्स। मरकरी को कितना लगता है? 59 डेज। बट अर्थ को सन के अराउंड रिवॉल्व करने में कितना टाइम लगता है? 365 डेज। मरकरी को कितना लगता है? 88 डेज। हो सकता है आपको क्लियरली ना दिख रहा हो, इसलिए मैं यहाँ पे बोल के बता रहा हूँ। वीनस जो है, वीनस को कितना टाइम लगता है सन के अराउंड रिवॉल्व करने में? 255 डेज। और अपने एक्सिस पे इसे रोटेट करने में कितना दिन लगता है? 243 डेज। ठीक है, इसके बाद अर्थ का तो हमें पता ही है। मार्स, मार्स को कितना टाइम लगता है? 687 डेज, बट अपने एक्सिस पे एक दिन में ये रोटेट कर जाता है, ठीक है। और नंबर ऑफ मून्स कितने हैं? दो हैं। मरकरी के पास मून्स थे? नहीं थे। वीनस के पास थे? नहीं थे। अर्थ के पास हाँ एक है। मार्स के पास दो है। जुपिटर के पास अराउंड 53 है। सैटर्न के पास भी अराउंड 53 है, ठीक है। तो जो जुपिटर है वो अराउंड 11 इयर्स 11 मंथ लेता है, अराउंड 12 इयर्स वन रिवॉल्यूशन करने में, ठीक है। और सिर्फ नौ नाइन आवर्स 56 मिनट में अपने एक्सिस पे एक बार कंप्लीट रोटेशन कर देता है। सैटर्न की हम बात कर रहे हैं 29 इयर्स लेता है, बट अपने एक्सिस पे अराउंड 10 आवर्स 40 मिनट्स में एक रोटेशन कर देता है। यूरेनस 84 इयर्स लेता है, अराउंड 17 आवर्स पे कर देता है। सेम नेपच्यून 164 लेता है, 16 आवर्स में कर देता है। अब देखिए ये सन है, इसके ऐसे इर्द गिर्द घूमना है, तो हमें पता चल रहा होगा कि अच्छा मरकरी का तो ये जो एलिप्टिकल जो जहाँ पे इसे रिवॉल्व करना है ये छोटा है। अब यही से हमें एक आइडिया लग रहा है कि अच्छा सैटर्न दूर है तो ये बहुत इसे एरिया भी जो ज्यादा कवर करना पड़ रहा होगा। नेपच्यून को और ज्यादा करना पड़ रहा होगा, इसलिए 164 ईयर्स ले रहा है, ये 84, ये 29, इधर देखिए कम होते चले जा रहे हैं 88 डेज तक। ऐसे हमें याद रखना है लॉजिकली, रटिए मत कि इसमें ज्यादा है ये क्यों है। और रही बात अपने एक्सिस पे रोटेट करने के लिए तो आ, कोई डिपेंडेंसी नहीं होती है सन के साथ, है ना। कोई 59 डेज ले रहा है, ये जुपिटर सबसे इतना बड़ा होने के बाद भी जो है सिर्फ 9 आवर्स ले रहा है, ठीक है। बट अब यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकता है कि ठीक है, among which of the following have moons, multiple moons. अब ऑप्शन दे देगा Saturn, Uranus, Jupiter, Mercury, Earth. अब uh, एक तो अगर हमने ढंग से नहीं पढ़ा मल्टीपल मून्स तो हम हो सकता है अर्थ को भी मार दे, या फिर अगर उन्होंने पूछ दिया कि इनमें से किसके पास only these have moons, Jupiter, Saturn, Uranus, but ये भी गलत है, अर्थ के पास होता है, या फिर अर्थ भी अगर ऑप्शन में दे दे तो हमें ये पता कि नेपच्यून के पास भी होते हैं। तो इस तरीके से यूपीएससी घुमाता है। इस चीज के लिए हमें बहुत ज्यादा सावधान रहना चाहिए, और यही सबसे बड़ा रीजन है कि यहाँ पे फेलियर बहुत ज्यादा हो रहा है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ठीक है, वो बाई चांस हो सकता है रिकॉर्डिंग में प्रॉपर नहीं आया हो वो इमेज, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो आपको जो पीडीएफ मैंने दी है वहां पे टेलीग्राम में, वहां से एक बार जो है सोलर सिस्टम का गो थ्रू कर लें, ठीक है।
सन, सन के बारे में वैसे तो हम हर कोई जानते ही हैं कि sun is the centre of solar system, it is huge and made up of extremely hot gases. ठीक है, सन कितना दूर है? 150 million kilometre away from अर्थ। सी, वैसे पूछते नहीं है ये सब चीज, बट यू नो फैक्ट्स पता होने चाहिए कि कभी-कभी हमें दे दे 150 बिलियन किलोमीटर, अब ऐसे में नहीं पता रहेगा तो वो भी सही नहीं है। तो ये माइन्यूट डिटेल्स जो है वो पता होना चाहिए, ठीक है, कि 150 मिलियन किलोमीटर अवे है। एक, एक और चीज होती है कि जो सन रेज होता है उसे अर्थ पे आने में कितना टाइम लगता है, ये कमेंट सेक्शन में बताइए। आप पढ़ा होगा आपने, 8 मिनट्स लगते हैं, तो ठीक है। और लाइट की स्पीड क्या है, आप ये सब चीज जो है आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। अभी जो भी अदर इंफॉर्मेशंस आपको लगता है कि अच्छी है वो आप बिल्कुल डालिए। देखिए वैसे तो यहाँ सबको याद है ही कि, अ, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, but अगर आपको याद नहीं है तो आप ये ट्रिक के थ्रू भी याद रख सकते हैं। My very efficient mother just serves us nuts, उन्होंने नट्स खाने के लिए दिए हैं, ठीक है। My very efficient mother just serve us nuts, तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। ये यहाँ पे ये वही बात हो रही है कि मरकरी सबसे पास में है, नियरेस्ट है, 88 डेज लगते हैं कंप्लीट करने में। अ, सेम इसके बारे में वीनस जो है वो अर्थ के जैसे ही है, सेम लगभग सेम साइज है, शेप है, काफी हद तक सिमिलर है, तो इसको कहीं ना कहीं अर्थ ट्विन कहा जाता है, मतलब जुड़वा। प्लूटो जो है, प्लूटो को प्लेनेट से हटा दिया गया, ठीक है, इन रिसेंट पास्ट। अब उसे क्या, किसमें जोड़ा गया है? ड्वार्फ प्लेनेट, ठीक है। अर्थ जो है थर्ड नियरेस्ट प्लेनेट है, साइज में फिफ्थ लार्जेस्ट है, ओके, बट सबसे ज्यादा डेंसिटी किसकी है पूरे प्लेनेट में, तो वो अर्थ की है। चलिए नेक्स्ट, मून कितना दूर है अर्थ से? Three lakh eighty four thousand four hundred kilometre away, fine, ठीक है। यहाँ पे ये भी हम कहीं कहीं जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स होते हैं कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग कब गया था, 1969 में गया था, तो ये ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये सब हमें ऑलरेडी पता है, इसलिए मैंने ज़्यादा कवर नहीं किया कि ब्लू प्लेनेट क्यों कहते हैं, क्योंकि वाटर है, और जब हम एक हाइट से जाके देखते हैं तो हमें ये पूरा ब्लूइश दिखाई देता है ड्यू टू वाटर, क्योंकि two third of the surface is covered by water. Okay, तो काफी कुछ तो काफी ज्यादा बेसिक चीजें हैं, तो वो मैंने ज्यादा कवर नहीं की है कि वीडियो ज्यादा लंबा ना हो जाए। और light travels at the speed of 3 lakh kilometre per second. आप सोच सकते हो 3 लाख किलोमीटर, हम सोचते हैं कि बुलेट ट्रेन आ जाए 400-500 किलोमीटर की, एरोप्लेन 1200 से 1500 किलोमीटर पर चलता है तो कितना तेज लगता है, दैट इज पर आवर होता है, बट ये पर सेकेंड है। ये आपको ये सब ध्यान रखना है। तब भी उसे 8 मिनट लग जाते हैं अर्थ तक पहुँचने के लिए। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं सन कितना दूर है। इनफैक्ट आप हनुमान चालीसा अगर आपने पढ़ी होगी अच्छे से, उसमें भी बताया गया है सन और अर्थ के डिस्टेंस। सो कितना साइंटिफिक है हमारा कल्चर, तो इससे हमें प्राउड करना चाहिए। ठीक है, आप बिल्कुल आप चाहें तो जाके गूगल करें, गूगल करके आपको पता चल जाएगा हनुमान चालीसा में कैसे बताया हुआ है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब एस्टेरॉइड के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था कि वो बेल्ट जो है, अब उसमें कुछ भी हो सकता है। Apart from stars, planets and satellites, these are numerous tiny bodies which also move around the sun. अब एस्टेरॉइड्स जो होते हैं वो भी सन के ही अराउंड घूमते हैं, बट वो टाइनी भी हो सकते हैं एकदम छोटे, या थोड़े बड़े रॉक्स, रॉक्स भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज भी पता होनी चाहिए, मार्स और जुपिटर के बीच में होते हैं। फाइन। और मेटेरॉइड्स क्या होता है? मेटेरॉइड्स वो होते हैं कि वो, वो भी सन के ही अराउंड घूमते हैं, वो भी ऐसे ही रॉक्स और स्मॉल पीस ऑफ रॉक्स ही होते हैं, बट वो अर्थ के पास रहते हैं और कभी-कभी वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में भी आ जाते हैं, तो उसे हम मेट्रॉइड्स कहते हैं। तो आपको एक तरीके से एक जैसा लगेगा एस्टेरॉइड और मेट्रॉइड्स, बट एस्टेरॉइड जो है मार्स और जुपिटर के बीच में होता है, और लेकिन मेट्रॉइड्स अगर कुछ रॉक्स हमारे एटमॉस्फेयर में आ जाए अर्थ के, तो हम उसे मेट्रॉइड्स कहते हैं। ओके, तो गैलेक्सी क्या है? Galaxy is a huge system of billion of billions of stars. सोचिए, billions of stars, and these are millions of such galaxies that make the universe. जो यूनिवर्स जो ब्रह्मांड कहते हैं, ऐसे मिलियंस ऑफ गैलेक्सी मिलके, जैसे कि एक हमारी जो गैलेक्सी है उसे हम आकाश गंगा कहते हैं। अब सोचिए ये मिलियंस है, मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज। तो ये चीज भी हमें क्लियर होनी चाहिए कि अरे नहीं, हम मतलब बहुत बार लगता है कि हाँ हमारी तो एक ही, अ, गैलेक्सी आकाश गंगा, लोग इसके बाद दि-, दिमाग ही नहीं लगाते कि यूनिवर्स भी है। यूनिवर्स और गैलेक्सी मैंने कुछ लोगों को देखा है दिमाग में रख के हाँ वो दोनों एक ही चीज है, बट नहीं, मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज मिलके यूनिवर्स बनाता है। ये काफी अच्छी इंटरेस्टिंग चीज है कि can you relate yourself with the universe now. अब आपको सोचने वाली बात है कि you are now on the earth, हम अर्थ पे हैं। Our solar system is a part of the Milky Way, ये हमारा सोलर सिस्टम है जो कि पार्ट है मिल्की वे का।
Which is a part of the universe. Think about the universe and the fact that it contains millions of such galaxy. ये एक गैलेक्सी है, इस यूनिवर्स में मिलियंस ऑफ गैलेक्सी है। मतलब हम कितने टाइनी हैं, मतलब क्या ही एग्जिस्टेंस है इस यूनिवर्स के सामने। स्टिल लोग बोलते हैं कि यू नो ज्यादा अकड़ में रहते हैं, जिसको अपनी एकदम असलियत पता रहे कि हम क्या हैं। मतलब एक आज हम वो, वो पढ़ते हैं ना एटम्स के बारे में कि एटम्स इतने स्मॉल है कि जब टू बिलियंस एटम्स को एक साथ किया जाए तो वो आई के ऊपर जो बिंदु लगाते हैं ना, डॉट जो लगाते हैं, तब जाके वो एक डॉट के बराबर होता है। टू बिलियंस एटम्स को अगर हम एक जगह करें तो वैसे कहीं ना कहीं हम हैं कि इतना अर्थ पे एक अकेला इंसान, उसके ऊपर सोलर सिस्टम, मिल्की वे, इतने सारे गैलेक्सीज, फिर universe. So first of all always be humble. Life में कुछ भी हो जाए कि हम बहुत बड़े हैं या ये हैं, at least geographical point view से तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। चलिए, ये कुछ क्वेश्चंस हैं, आप थोड़ा बहुत लिखने की प्रैक्टिस करें। जैसे कि, अ, क्वेश्चन है अर्थ ट्विंस क्या है, कौन से हैं इसमें से, ये सब आप कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं। पॉज करें, पहले कमेंट सेक्शन में डालें, फिर मैं अभी आंसर्स तो बता ही रहा हूँ। ये है Venus, third largest planet, third sorry third nearest planet कौन सा है? देखिए Mercury, Venus, Earth, third is Earth, ये है। All planets move around the sun in a it's elliptical और इलॉन्गेटेड पाथ, रेक्टेंगुलर बिल्कुल नहीं है, सर्कुलर भी नहीं, ठीक है। द पोल स्टार इंडिकेट्स कौन सा? North direction. चलिए, thank you, thank you very much. और प्लीज, जैसे कि मैंने अभी आपको ये पढ़ाया, तो आपका काम क्या है कि आप इसके बाद earth in the solar system या फिर आप सोलर सिस्टम यूपीएससी क्वेश्चंस आप गूगल पे डालें, बहुत सारी वेबसाइट्स आएँगी और वहाँ से आपको एमसीक्यू भी मिल जाएँगे और मेंस के क्वेश्चंस भी मिल जाएँगे। आप प्लीज बस डाल के देखिए, तब से आपकी क्या होगा, प्रॉपर आपकी तैयारी भी होती चली जाएगी कि आपने यहाँ पे थ्योरी भी समझ ली है, कुछ क्वेश्चंस किए, वहाँ पे प्रीवियस ईयर्स भी शो कर देता है, वहाँ से आपने आप पाँच सात क्वेश्चंस कर लिए तो ये टॉपिक आपका हमेशा के लिए कवर हो गया, फिर आप कुछ नहीं भूलिएगा इससे। चलिए ठीक है, थैंक यू, मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में।